अगर आपको भी HDFC bank में relationship manager की पोस्ट के ऊपर जॉब चाहिए तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और बढ़िया होने वाला है। और आज की इस वीडियो में हम एक्चुअली में पाँच पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं। नंबर एक है यहाँ पे complete job role, complete work एक relationship manager का क्या करता है, सब कुछ बताने की कोशिश करूँगा। पॉइंट नंबर दो हमारे पास है मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वायर्ड स्किल्स। एक relationship manager बनने के लिए आपके पास कौन-कौन से स्किल्स होने चाहिए। साथ ही साथ पॉइंट नंबर तीन हमारे पास है salary, bonus and incentive. Point number fourth हमारे पास है अप्लाई प्रोसेस। अप्लाई प्रोसेस भी आपको मैं डीपली एंड डिटेल में समझाऊँगा, सारे तरीके खोल के रख दूँगा आज आपके सामने। अगर आपको वाकई relationship manager बनना है तो वीडियो लास्ट तक आपको देखनी पड़ेगी। और लास्ट पॉइंट हमारे पास है इंटरव्यू के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। मेरा नाम जुनैद है, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो please hit the like button and साथ ही साथ सब्सक्राइब करना बहुत ज्यादा जरूरी है ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए। चलिए पहले पॉइंट से शुरू करते हैं हम यहाँ पर complete work of relationship manager. ठीक है, अगर आपका वाकई ड्रीम है HDFC bank में आपको relationship manager की पोस्ट के ऊपर नौकरी करनी है तो इस वीडियो को डिटेल में समझना और इसका वर्क समझने के साथ साथ सारी चीजें समझने की पूरी कोशिश करना। देखिए आपको जो काम मिलेगा HDFC bank में एज ए relationship manager वो क्या क्या मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। पहला काम आपका ये रहेगा, आपके पास बहुत तरीके के लोन के फाइल आते हैं, आप उन फाइल्स को चेक करोगे बहुत ही ब्रीफ में, बहुत ही अच्छे तरीके से, और कहीं ना कहीं क्लाइंट को लोन कराने की आप कोशिश कर रहे होंगे। पहला काम आपका यह है। इसी के साथ आपका दूसरा काम जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से सेल्स निकाल कर देनी होंगी HDFC bank को। बहुत सारे लोग सोचते हैं relationship manager की पोस्ट है, पता नहीं बहुत सही काम होगा, लेकिन मैं आप सभी की जानकारी के लिए बता दूं भैया, यहां पर जो काम है ना, मेनली जो काम है कहीं ना कहीं सेल्स का है। आपको घूम फिर के कहीं ना कहीं सेल्स करनी है, चाहे आपको क्लाइंट के साथ जाना पड़े, चाहे आपको क्लाइंट का काम करना पड़े, लेकिन घूम फिर के कहीं ना कहीं सेल्स करनी है। इस बात को आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक सुनना है। अगर आप relationship manager की पोस्ट पे जाते हो, ध्यान से सुनिएगा, तो आपको कहीं ना कहीं घूम फिर के सेल्स करनी है। ठीक है जी, इतनी बात समझ में आ गई, आगे बढ़ते हैं। अब बहुत सारे लोग अगर ये बात समझते हैं कि हमें सेल्स में क्या चीज़ें सेल्स करनी पड़ेंगी, क्या हमें सेल्समैन वाला काम मिलेगा, लाइक क्रेडिट कार्ड सेल कर रहे हैं हम रेलवे स्टेशन पे खड़े हुए, या डेबिट कार्ड या सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट, नहीं भाई, ये सब काम आपको नहीं मिलेगा, थोड़ा सा ऊपर वाला काम आपको मिलेगा। ठीक है, जैसे किसी बंदे का लोन कराना है तो आप उससे डील कर रहे होंगे, कहीं ना कहीं जाके मिल रहे होंगे, कहीं ना कहीं उस डील को क्लोज कर रहे होंगे, ये आपका काम रहेगा। बाई चांस आपको डोर टू डोर भी जाना पड़ सकता है कोई सर्वे करने के लिए या फिर किसी और काम से भी। तो थोड़ा सा आपको ये समझने वाली बात है कि ये जॉब वैसे तो इंडोर है, ठीक है, ब्रांच बैंकिंग में है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको थोड़ा बहुत भैया बाई चांस घूमने जाना पड़ सकता है, तो ये बात आप ध्यान में रखना। अब देखो होता क्या है, HDFC bank में ना बहुत सारे क्लाइंट्स के लोन चल रहे होते हैं, पहले से ही चल रहे होते हैं, तो कुछ क्लाइंट्स ना आपके पास होंगे या फिर आपको भी कुछ क्लाइंट्स बनाने होंगे। तो वो जो क्लाइंट्स आपके बने हुए हैं, ठीक है, उनकी जो फाइल्स हैं, उनके जो लोन्स हैं, उनके ऊपर आपको कंप्लीटली पैनी नजर रखनी होगी, शातिर नजर रखनी होगी। आपको पता होना चाहिए हमारे कौन से क्लाइंट का लोन चल रहा है, किस क्लाइंट की क्या ईएमआई है, ये सारी चीज़ों के बारे में आपको बहुत ही ब्रीफ में पता होना चाहिए एज अ relationship manager. इसके अलावा भी बहुत सारे और भी काम होते हैं एक relationship manager के, लेकिन यही काम मोस्टली हैं, यही काम सबसे ज्यादा होते हैं। HDFC bank की स्पेशली बात कर रहा हूं। अगर आपने हमारा आईसीआईसीआई बैंक वाला वीडियो नहीं देखा है और आपका ड्रीम है कि हम आईसीआईसीआई बैंक में relationship manager बने, तो उस वीडियो का लिंक आई बटन में लगा कर दूंगा, प्लीज़ देखिएगा उस वीडियो को भी, आपका बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलेगी। इसी के साथ साथ बात करते हैं हम दूसरी चीज़ की जो आपको समझनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और अगर आपने ये बात समझ ली तो काफ़ी ज़्यादा, इसमें भी आपका फ़ायदा जो है वो होने वाला है। देखिए, आपकी जॉब है लोन डिपार्टमेंट में, सेल्स में, कहीं ना कहीं इसके अलावा भी आपको कुछ ना कुछ इनडायरेक्टली एंड डायरेक्टली सेल करना होगा। जैसे किसी तरीके का कोई लाइफ इंश्योरेंस हो सकता है, कोई पॉलिसी हो सकती है, या फिर कोई बीमा वगैरह भी हो सकता है। आपके कुछ दोस्त हैं, आपके कुछ ऐसे क्लाइंट हैं जिनसे आप थोड़ा सा बात करते हो, अच्छे से बात कर लेते हो, तो आप उनको कोई ना कोई बीमा, कोई ना कोई पॉलिसी दे सकते हो, बेच सकते हो। एचडीएफसी इसके लिए भी आपको फोर्स करेगा कि आपके कुछ फ्रेंड्स हैं, कुछ घर वाले हैं, कुछ फैमिली हैं, कुछ कहीं हैं, कुछ कहीं हैं, इन सबको कुछ ना कुछ बीमा दो, इन सबको कुछ ना कुछ लाइफ इंश्योरेंस चिपकाओ, इनको कुछ ना कुछ दो ज़रूर। बहरहाल घूम फिर के डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सेल्स का काम है भैया relationship manager की पोस्ट के ऊपर। अगर आपका दिल घबराता नहीं है, आपको डर नहीं लगता है लोगों से मिलने में, लोगों से बात करने में, लोगों के पास जाने में, उनसे रिक्वेस्ट करने में, और हाँ ना सुनने में, तो आपके लिए ये पोस्ट बहुत बढ़िया है। एक चीज़ और क्लियर कर दूं, यहाँ पर सैलरी बहुत अच्छी मिलती है, अच्छी के साथ साथ इंसेंटिव मिलता है, बोनस मिलता है, सारी चीज़ें मिलती हैं, सैलरी पे भी आएंगे, लेकिन relationship manager की पोस्ट पे सैलरी अच्छी मिलती है, थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला काम है, तो जहां रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने निभाई वहां आपको सैलरी अच्छी मिलेगी, तो ये बात ध्यान रखना। दोस्तों ये सारे काम थे एक relationship manager की पोस्ट के ऊपर। इसके अलावा भी बहुत सारे काम होते हैं, मैं स्क्रीन पर डाल दूंगा, आप उनको रीड कर सकते हो कि भैया क्या क्या काम और होते हैं, आपको क्या क्या करने के लिए मिल सकते हैं। अब दोस्तों इस वीडियो में हमने एक चीज़ कंप्लीट कर ली है, जो था यहाँ पे वर्क ऑफ relationship manager, यानी कि क्या काम करता है, कैसे करता है, कौन कौन सी चीज़ें सेल करनी पड़ेंगी, सब कुछ तो मैंने बता दिया आपको। इसी के साथ पॉइंट नंबर दो हमारे पास है रिक्वायर्ड स्किल्स। जी हाँ, देखिए अगर आपको एक relationship manager बनना है और आप सीरियस हैं अपने काम को लेके, तो ये कुछ स्किल्स जो मैं आपको बता रहा हूँ ना भैया, ये सीखना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। और इन सभी स्किल्स में नंबर वन स्किल है good communication skills. Hindi, English, Urdu, जो भी आपकी लोकल लैंग्वेज है, आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए। देखिए कम्युनिकेशन स्किल्स का इस्तेमाल हम करेंगे अपने इंटरव्यू को क्रैक करने में, अच्छे लीड्स जनरेट करने में, कहीं ना कहीं अच्छी बातों को बताने में और क्लाइंट को सेटिस्फेक्शन देने में। ठीक है, हम मान लो क्लाइंट के पास पहुंचते हैं कि ये पेन हमसे आप परचेज कर लो, और हम जब तक इस पेन के बारे में बहुत अच्छे से ब्रीफ नहीं कर पाते, बहुत अच्छे से समझा नहीं पाते इस पेन के फायदे क्या हैं, इस पेन से होने वाले नुकसान क्या है, अगर नहीं खरीदते हो तब तक वो क्लाइंट हमसे सामान नहीं खरीदेगा। अब करना क्या है, आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर काम करो। ठीक है, मोदी जी को आप जानते हो, भारत के देश के प्रधानमंत्री है, अपने देश के प्रधानमंत्री हैं, सभी जानते हैं। उनकी हर बार जीतने का जो राज है वो यही है कि वो बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेट करते हैं, पास तगड़ी स्किल्स हैं एक्चुअली कम्युनिकेशन की। तो आपको भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को स्ट्रॉन्ग बनाने के पीछे। ठीक है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आपको अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को इंप्रूव करना है, बहुत अच्छा बनाना है, आप हमारा कोर्स परचेज कर सकते हो, first link in the description box. कीमत बहुत ही कम है, एक बार जाके देख लो, मजा आए तो खरीद लेना, ना लगे अच्छा मत खरीदो। फिलहाल स्किल नंबर दो हमारे पास है लीडरशिप स्किल्स। ठीक है, देखिए आप एक ऐसी पोस्ट पे जा रहे हो जहां पर आप लोगों से बात करोगे, ठीक है, आप डायरेक्टली मिलोगे लोगों से जाके, तो अगर आपके अंदर थोड़ा सा भी ऐसा वाला भाग नहीं है जो आप लोगों से मिल सको, या फिर आप कहीं ना कहीं लीडर वाइज काम कर सको, लीडर की तरह काम कर सको, तो ये फिर पोस्ट आपके लिए नहीं है। आपके पास लीडरशिप की स्किल्स होनी चाहिए।
साथ ही साथ आपके पास इंटरपर्सनल स्किल्स भी होना ज़रूरी है। इसी के साथ साथ कम्युनिकेशन स्किल्स तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, वो तो होनी ही चाहिए। साथ ही साथ आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग होना भी ज़रूरी है। इसी के साथ आपको कस्टमर के साथ सर्विस कैसे करते हैं, कस्टमर की सर्विस कैसे करते हैं या कस्टमर को सर्विस कैसे देते हैं, इसके बारे में भी पता होना चाहिए और अच्छे से पता होना चाहिए। एक और शब्द है यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, जी हाँ, इसके बारे में भी आपको नॉलेज होनी चाहिए। अगर नहीं पता है तो आप गूगल कर सकते हैं सिंपली और आपको पता चल जाएगा। रिस्क मैनेजमेंट, रिसर्च और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्किल्स है ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स, इन सभी के बारे में पता होना चाहिए। लास्ट है सबसे अहम रोल आपकी लाइफ में ये स्किल पैदा करती है और यही स्किल सबसे अहम रोल निभाती है। जी हाँ, स्किल का नाम है ड्रेसिंग सेंस। जी हाँ, कपड़े पहनने की तमीज़। अगर आपको नहीं है तो भैया यूट्यूब पर, गूगल पर इसके ऊपर भी बहुत वीडियोस हैं यार। इंटरव्यू में कैसे कपड़े पहन के जाने चाहिए, किसी क्लाइंट से मिलने जा रहे हो कैसे कपड़े पहन के जाने चाहिए, कौन सा परफ्यूम, क्या चीज़ है, सबके ऊपर बहुत ट्यूटोरियल बने हुए हैं यार, ज़रूर देखना। थोड़ा अपनी बॉडी के ऊपर काम करो, ठीक है। आप अपने ऊपर काम नहीं करते हो उससे आपका सिर्फ यही नुकसान है, आपका क्लाइंट भाग जाएगा तो कोई फायदा नहीं है। तो यार किसी से मिलने जाओ, अच्छे से मिलने जाओ, इंटरव्यू देने जाओ, बहुत अच्छी तैयारी करके जाओ, बहुत अच्छे से कपड़े पहन के जाओ। ये कुछ स्किल्स थी जिनमें एक स्किल तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है ड्रेसिंग सेंस, और दूसरी स्किल भी बहुत इंपॉर्टेंट है कम्युनिकेशन स्किल्स। दोनों सीखो, हमसे बुक परचेस कर लो, बहुत ही कम कीमत है भाई, जाके एक बार देख लेना। चलिए दोस्तों बात करते हैं सैलरी की। पॉइंट नंबर तीन, HDFC bank में एज अ relationship manager कितनी सैलरी हमें देखने के लिए मिलेगी, अप्लाई प्रोसेस भी बताने वाला हूं और आपको दस ऐसे इंटरव्यू के क्वेश्चन भी बताऊंगा जो आप सुनोगे और आपको होगे सर ये तो पूछे गए थे हमसे अगर आप इंटरव्यू देने जाते हो तो। देखिए हमारे कुछ सब्सक्राइबर ने HDFC bank में as a relationship manager job ली है। अब हमने उनसे डायरेक्टली पूछ लिया कि भैया आपको कितनी सैलरी मिल रही है, अभी ये बता दो। तो मेरे एक सब्सक्राइबर की सैलरी है बीस हजार रुपये और साथ में उसको इंसेंटिव मिलता है, बोनसेस मिलते हैं और बहुत तरीके के उसको टारगेट भी मिलते हैं। तो वो कहीं ना कहीं अपने टारगेट को पूरा करता है, सारी चीज़ें करता है और उसकी सैलरी लगभग पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये बैठ जाती है as a relationship manager loan department में उसका काम है बेसिकली। चलिए तो आपको कितनी सैलरी मिलेगी अगर आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, आपके पास किसी भी तरह का कोई एक्सपीरियंस नहीं है और आपके पास नॉलेज बहुत अच्छी है, बैंकिंग फील्ड की नॉलेज बहुत ही अच्छी है, तो आपको सैलरी यहाँ पर बीस हज़ार रुपये तक देखने के लिए मिल सकती है as a relationship manager in HDFC bank. और दोस्तों ये सिर्फ सैलरी है, इसके अलावा बोनस होता है, इसके अलावा इंसेंटिव होते हैं, कहीं ना कहीं टारगेट बेस्ड जॉब होती है, तो ये दोनों चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी, तो आपकी सैलरी भी इंक्रीज हो जाएगी, जिससे आपको कहीं ना कहीं फायदा होने वाला है। और मोटा माटी आपकी सैलरी बढ़ सकती है लगभग तीस से पैंतीस हज़ार रुपये प्रति महीना। अब ये जो सैलरी मैंने आपको बताई है ये एज ए फ्रेशर है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है किसी भी फील्ड का और हाँ आप बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो, क्वेश्चन का आंसर बहुत अच्छे से कर सकते हो, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी हैं, तो फिर मैं आपकी सैलरी यहाँ पर नहीं बता सकता, because salary आपके इंटरव्यू पे मैटर करेगी। आपने इंटरव्यू को कितने अच्छे से दिया है, कितना रिलेट किया है एचआर के क्वेश्चन से, एंड आप एचआर को कितने परसेंट सेटिस्फेक्शन दे पाए हैं। तो I hope आपकी समझ में चीज़ें आ रही होंगी। अगर आ रही हैं तो please hit the like button, साथ ही साथ सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया है तो। इस वीडियो में हमने अब तक दो तीन चीज़ें कवर कर ली हैं। चौथी चीज़ हमारे पास है अप्लाई प्रोसेस। अप्लाई प्रोसेस समझाने के पीछे मेरा एक बेसिक सा फंडा है जो आपको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, समझ लीजिए बात को। अगर आपने अब तक बहुत बार अप्लाई कर लिया, बहुत बार का मतलब है तीन से चार बार, पांच बार आपने अप्लाई कर लिया जॉब के लिए अलग-अलग जगह पर, कुछ भी हो सकता है, चाहे वो HDFC का ओरिजिनल वेबसाइट हो, चाहे अपना ऐप हो, चाहे नौकरी डॉट कॉम हो, चाहे शाहीन डॉट कॉम हो, कुछ भी हो भैया, अगर आपने अप्लाई कर लिया है, आपको कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर आपकी सिर्फ एक चीज़ की गलती है और वो है आपका रिज्यूमे। अगर आप वही 10-20 रुपए वाला रिज्यूमे लेके घूम रहे हो भैया जॉब के लिए, तो उससे आपकी जॉब नहीं लगेगी। फिलहाल 2023 चल रहा है, 2015 वाला टेम्पलेट एचआर देख के भुन जाता है गुस्से में कि ये बंदा अपडेटेड क्यों नहीं है। तो सबसे पहला काम यह है, अपना एक रिज्यूमे बनवा लो, बढ़िया सा बेहतरीन सा रिज्यूमे हम आपको बना कर देंगे। कॉस्ट फिलहाल 199 आएगी, नंबर ये आ रहा, इस नंबर का स्क्रीनशॉट ले लो, अभी का अभी कॉल करो और पता कर लो कि हमारा रिज्यूमे कितनी देर में मिलेगा, कितना टाइम लगेगा, कितने पैसे लिए जा रहे हैं, कैसा रिज्यूमे होगा, सब कुछ पूछ लो भैया। और हाँ, उस रिज्यूमे के साथ अगर आप अप्लाई करते हो तो रिस्पॉन्स आएगा। बहरहाल हम आपको 3 से 4 चीज़ें बताते हैं अप्लाई करने के पीछे। सबसे पहले आपके पास एक बढ़िया प्रोफेशनल रिज्यूमे होना जरूरी है। सेकंड चीज़, आपके पास एक प्रोफेशनल ईमेल आईडी होनी जरूरी है, छोटी सी हो, यूनिक सी हो, बिल्कुल अलग सी हो, ज़्यादा गणित के अंक ना हो, बहुत बड़ी कास्ट सर्टिफिकेट ना लगा रखो, ये सब नहीं होना चाहिए। प्रोफेशनल लाइक दिस आपके पास ईमेल आईडी होनी चाहिए। साथ ही साथ आपके पास एक एक्टिव मोबाइल नंबर होना चाहिए जिसमें कॉल आ भी सके और जिस नंबर से कॉल आप कर भी सको। इनकमिंग एंड आउटगोइंग दोनों नंबर के अंदर चालू होनी चाहिए और वो सिम आपके पास होना चाहिए, आपके फ़ोन के अंदर डला हुआ होना चाहिए। उसके बाद क्या करना है, अब ध्यान से सुनिएगा। देखिए, अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप एचडीएफसी बैंक की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर अपना रिज्यूमे, अपडेटेड रिज्यूमे अपलोड करके रखोगे। वहां पर अपनी प्रोफाइल बनाएंगे, 100% चीजों को फिल करेंगे, जहां के आप हो, जहां आप रहते हो, जहां आप जॉब करना चाहते हो, सब कुछ अपडेट करके रखो। अगर आपका रिज्यूमे बहुत अच्छा है, हमसे बनवाया है, तो आपको वहां से रिस्पॉन्स आएगा। और अगर आपको एचडीएफसी बैंक के करियर के पेज से रिस्पॉन्स आता है, जॉब आपको बढ़िया मिलेगी, पहली चीज फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, आपके जिले में मिलेगी, तो ये आपका बेनिफिट होने वाला है, अच्छा बेनिफिट होने वाला है। दूसरा तरीका क्या है, अगर आपने हमसे रिज्यूमे बनवाया और आपको भैया रिस्पॉन्स नहीं आ रहा करियर के पेज से, because होता क्या है ना, आप अपनी प्रोफाइल को 100% फिल नहीं करते और एचआर समझ जाता है, जो भी उस वेबसाइट को ऑपरेट करता है वो समझ जाता है कि ये बंदे रिस्पॉन्सिबल नहीं है, तो फिर वो आपको इग्नोर कर देता है। करना क्या है, दूसरा तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, ये भी बहुत ही बेसिक सा है, बहुत अच्छा है। आप सीधा सीधा लिंक्डइन पर जाइए, अपने जिले के एचआर को, एचडीएफसी बैंक के एचआर को, हायरिंग मैनेजर को, डिपार्टमेंट को, पूरे के पूरे को फॉलो करके रखो भैया। वॉक इन ड्राइव पे इंटरव्यू चलते हैं, बल्क हायरिंग चल रही होती है, आप भी जाके वहां पे इंटरव्यू दे सकते हो। बहुत सारे लोग ईमेल एड्रेस डाल के देते हैं कि इस ईमेल पर अपना रिज्यूमे सबमिट करो। अगर आप किसी को अपना रिज्यूमे भेजते हो फॉर जॉब, तो आपको सिर्फ रिज्यूमे भेज के ऐसे छोड़ नहीं देना, एक पूरा पहले मैसेज लिखो, ईमेल लिखो पूरा अच्छे से, एक बेहतरीन सब्जेक्ट लाइन भी होनी चाहिए, और फिर अपना रिज्यूमे अटैच करो एकदम लास्ट में पीडीएफ की फॉर्मेट में। और उससे पहले एक कंप्लीट मैसेज आपके पास लिखा हुआ होना चाहिए, कौन हो, कहां से हो, क्या करते हो, पापा क्या करते हैं, मम्मी क्या करती है, बहन है तो क्या करती है, भाई है तो क्या करता है, सब कुछ। इस बैंक के अंदर आपको जॉब क्यों लेनी है, किस पोस्ट पे लेनी है, क्या चाहते हो हमसे भैया, सब कुछ पहले लिख कर डाल लो, उसको कॉपी पेस्ट करो ईमेल पे, मैडम है तो मैडम, सर है तो सर, सब कुछ चेक करो। उसके बाद वो ईमेल भेजो और साथ में अपना रिज्यूमे भी लगा के रखो, कॉन्टैक्ट नंबर भी डाल के रखो जो एक्टिव है, जिस पे एचआर कॉल कर सके। तो लिंक्डइन पे बहुत सारी वैकेंसी आए दिन निकलती रहती है, एक हफ्ते के अंदर अंदर आपको जॉब का रिस्पॉन्स मिलेगा लिंक्डइन के थ्रू। तो प्लीज लिंक्डइन को डाउनलोड कर लो। ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है लिंक्डइन का, मैं खुद उसका बहुत बड़ा फैन हूँ और भाई मुझे कहाँ स्पॉन्सर करेगा लिंक्डइन, तो ये बात ध्यान रखना। आप आज के आज लिंक्डइन को डाउनलोड करो, अपना प्रोफाइल बनाओ। अगर नहीं पता कैसे बनाते हैं, एक बार यूट्यूब पर सर्च कर लेना लिंक्डइन पर प्रोफाइल कैसे बनाए। बहुत ही तगड़े तगड़े वीडियो अपने आप में घंटों घंटों के एक बार उसको देखो और 100% अपने प्रोफाइल को फिल करो। एचडीएफसी बैंक के सारे एचआर को वहां पर फॉलो करके रखो। वैकेंसी की डिटेल आपको मिलेंगी लिंक्डइन पर ही, तो आप अप्लाई करते रहिएगा। वॉक एंड ड्राइव पे इंटरव्यू है, इंटरव्यू देखा आइएगा, फेल हो जाओगे कोई मसला नहीं है। बहुत ही जल्दी हम एक ऐसा कोर्स बना रहे हैं जिसको करने के बाद बहुत ही कम कॉस्ट रहेगी। बेसिकली अगर आप वो कोर्स करते हो तो आपकी नौकरी एचडीएफसी बैंक में अच्छी खासी पोस्ट पे कंफर्म है, ठीक है। एक बार आपने हमें पैसा दिया, हम फिर आपकी गारंटी लेते हैं भैया जॉब हम लगवा करके देंगे। वो कोर्स बन रहा है, आएगा, आप उसको जरूर खरीदिएगा। फिलहाल दोस्तों ये कुछ तरीके थे अप्लाई करने के, इसके अलावा और भी बहुत सारे तरीके हैं। आप रेफरेंस के थ्रू जा सकते हो, आप किसी से बोल के जा सकते हो, या फिर आप और भी तरीकों से अप्लाई कर सकते हो, Naukri dot com, shine dot com, इनसे भी जॉब मिल जाती है, तो आप अपना देख लेना एक बार। फिलहाल यही तरीके हैं। I hope आपकी समझ में सारी चीज़ें आ गई होंगी। मैंने समझाने की कोशिश की है relationship manager क्या काम करता है, उसकी सैलरी कितनी होती है, साथ ही साथ कौन से रिक्वायर्ड स्किल्स हैं और कैसे अप्लाई कर सकते हो। इसी के साथ साथ अब हम बात करेंगे इंटरव्यू के कुछ क्वेश्चन की। अगर आपको वाकई सीरियसली इंटरव्यू देना है एचडीएफसी बैंक में relationship manager की पोस्ट पे, तो ये 10 क्वेश्चन हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और मैं सिर्फ क्वेश्चन ही बताऊंगा because video बहुत लंबा हो गया है, तो इन क्वेश्चन को ध्यान से सुनना। मैं ये सारे के सारे क्वेश्चन डिस्क्रिप्शन में भी डाल के दे दूंगा आपको, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट मेरी इतनी है कि इन सभी के सभी क्वेश्चन को बहुत अच्छे से सुन लेना, फिर इनका आंसर एक नहीं अनेक मिलेंगे गूगल पे, लिख करके याद करके ओरिजिनल तरीके से आप इनका आंसर करोगे, नौकरी 100% आपकी लगेगी एचडीएफसी बैंक में, मेरी गारंटी है इस बात की। सब्सक्राइब कर लो, शेयर नहीं किया वीडियो बिल्कुल करो शेयर, अभी क्या अभी शेयर करो। आगे बढ़ते हैं और हाँ समझने की कोशिश करते हैं इंटरव्यू के 10 क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 1 हमारे पास है, आप हमारी कंपनी के अंदर क्यों इंटरेस्टेड हो, या फिर एचआर इस तरीके से पूछ सकता है आपको एचडीएफसी बैंक के अंदर क्यों नौकरी चाहिए, आपको यहाँ पर आने के लिए किसने मोटिवेट किया है, या आप यहाँ पर जॉब क्यों करना चाहते हो। इसका आंसर आप वेल तरीके से देंगे। क्वेश्चन नंबर 2 हमारे पास है, इस नौकरी में आपको सबसे बढ़िया क्या लगता है या फिर क्या लगा। एज ए relationship manager आपसे पूछ रहा है वो, आप relationship manager की पोस्ट में क्यों जॉब करना चाहते हो या relationship manager के अंदर आपको क्या सबसे बढ़िया लगा, आपके पास इसका भी सॉलिड आंसर होना चाहिए। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 3 है, क्या आप टीम के साथ काम करना पसंद करते हो या फिर आप सेपरेट अकेले रह के काम करना पसंद करते हो। आपकी सोच क्या है, क्या हम टीम के साथ काम करेंगे तो ज़्यादा काम कर पाएंगे या अगर अकेले काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से काम कर पाएंगे, इसका आंसर भी आपके पास होना चाहिए। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 4 हमारे पास है, अगर आप एक्सपीरियंस बंदे हैं तो आपसे ये क्वेश्चन किया जाएगा, अन्यथा फ्रेशर से ये क्वेश्चन नहीं किया जाएगा। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है आप अपने कलीग्स के साथ या फिर जो प्रीवियस वर्क आप करके आ रहे हो उसमें आप अपने सहकर्मियों के साथ, कलीग्स के साथ यानी कि गुरुओं के साथ कैसे काम करते थे, कुछ हमें भी बताओ, कुछ टिप्स दो, कैसे काम करते थे, टीम के साथ कैसे काम करते थे, बॉस के साथ कैसे आपकी बैठ उठ थी, वो सारा कुछ हमें बताओ जरा। तो यहाँ पर आपके पास अगर एक्सपीरियंस है तो शेयर कर देना, नहीं है तो एक अलग बात हो जाएगी, शायद ये क्वेश्चन आपसे ना पूछा जाए। एग्जामिनर पहले पूछ लेता है फ्रेशर हो या कोई एक्सपीरियंस है आपको, आपके रिज्यूमे के अंदर भी मेंशन होता है ऑब्वियसली, ठीक है, तो एक बात हो जाएगी। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 5 हमारे पास है, आपका लॉन्ग टर्म गोल्स क्या हैं। जी हाँ, एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है कि आपने अभी तो चलो एचडीएफसी में जॉब ले ली है, लेकिन आपका गोल क्या है, लंबे टाइम वाला गोल क्या है आपका, अगर कुछ है तो बता देना, अगर नहीं है तो अभी कुछ ना कुछ बता जरूर देना। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 6 हमारे पास है। देखिए बहुत सारे लोग ना अपने रिज्यूमे के अंदर लिखते हैं मैं ये अचीवमेंट लाया हूँ, मैं ये क्या हूँ, मैं वो क्या हूँ, लेकिन रिज्यूमे में नहीं लिखना होता है भाई साहब। हम आपको रिज्यूमे बनाकर देंगे, हम बताएंगे क्या लिखना है क्या नहीं लिखना, एक्सपीरियंस के बेस पर बनाकर देते हैं, ठीक है। एग्जामिनर क्या करेगा ना, आपसे पूछ लेगा कि अब तक आपकी उम्र हो गई है 27 साल, 26 साल, 25 साल, 24 साल, 23 साल, आपने अब तक क्या अचीव किया है और क्या आपको सबसे बढ़िया लगता है अपनी अचीवमेंट्स के अंदर, हमें बताओ। अब देखो, अगर मुझसे पूछेंगे क्या अचीव किया है तो भैया मैं तो कह दूंगा मैंने कुछ अचीव नहीं किया, because नहीं किया तो नहीं किया। अगर आपने कुछ किया है तो लिख करके दे दो, और अगर मैंने भी किया है, जो भी किया है मैं उसको बता भी दूंगा, ठीक है। तो इसका आंसर आप इस तरीके से कर सकते हो। चलिए क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं, how do you manage work related stress. जी हाँ, जो स्ट्रेस आता है काम के टाइम पर उसको आप कैसे मैनेज करोगे, करोगे या नहीं करोगे, छोड़ के तो नहीं भाग जाओगे। तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर भी सॉलिड तरीके से देना है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर आठ हमारे पास है, अगर आप एक्सपीरियंस है तो ही आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, आप अपनी पुरानी जॉब क्यों छोड़कर आए हो या फिर क्यों अपनी पुरानी जॉब छोड़ रहे हो। तो इसके पीछे भी आपका सॉलिड आंसर होना ज़रूरी है। अगर आप एवं ही कुछ भी बोल देते हो तो एग्जामिनर सोचेगा जो वो अपनी छोड़ रहा है हमारा भी बेवकूफ़ बना रहा है, खुद तो बन ही रहा है। तो भाई सॉलिड आंसर लेके जाना, लिख के लेके जाना, सारी चीज़ें ज़्यादा बेटर रहेगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर नाइन, अपनी हॉबीज़ के बारे में कुछ बताओ। जब मैं रिज्यूमे बनाता हूँ, लोगों के डिज़ाइन करता हूँ, तो मुझसे ना लोग कहते हैं भैया आपने इसमें हॉबी नहीं लिखी, आपने ये नहीं लिखा, वो नहीं लिखा। हमें पता है क्या लिखना है क्या नहीं लिखना, आपको बताने की जरूरत नहीं है। पहली चीज़, हम एक्सपर्ट हैं उस चीज़ में, हम बढ़िया लिख के देंगे, पहली बात। दूसरी बात यह है, हॉबीज़ लिखने का कोई सेंस नहीं है। अगर वाकई एचआर आपसे इंटरेस्टेड है जॉब देने में, आप देखने में बहुत सुंदर है, कहीं ना कहीं अट्रैक्शन का पार्ट बनते हो बैंक के लिए, तो फिर एग्जामिनर आपसे पूछेगा आपकी हॉबी क्या है, तो आप उनको बता सकते हो कि सर मेरी जो हॉबीज़ है ना वो बहुत सारी हैं। बेसिकली सबसे पहले मैं बुक को बहुत अच्छे से पढ़ता हूँ, मुझे बहुत ही शौक है बुक पढ़ने का, मुझे लिखने का बहुत शौक है, मैं पत्र लेखन करता हूँ, मैं चिट्ठियाँ लिखता हूँ या फिर मैं रजिस्टर में कुछ भी लिखता हूँ। बहरहाल आप उनको कह सकते हो कि मुझे लिखने का भी शौक है, लेकिन जो शौक आप बताएं वो जेन्युइन होना चाहिए, आपको उसके बारे में पता भी होना चाहिए। कभी आप कह दो कि मुझे बुक पढ़ने का शौक है, अब उन्होंने कह दिया कोई अच्छी सी अपनी बुक बताओ जो आपने पढ़ी हो, या कोई, या फिर उन्होंने कह दिया कि कोई स्टोरी सुना दो जो आपने पढ़ी हो बुक के अंदर से, और आपने तो पढ़ी नहीं है, आप ऐसे ही बोल रहे हो कि हाँ मुझे बुक पढ़नी आती है या मुझे बुक अच्छी लगती है, तो फिर आप यहाँ पर फंस सकते हो, मत बताना कुछ भी। अगर हॉबी नहीं है, कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है किसी चीज़ों में, देखो ऐसा तो है नहीं वैसे, हर किसी ना किसी का कुछ ना कुछ इंटरेस्ट तो होता ही है, तो बेसिकली आपका भी होगा, तो अगर है बता देना, नहीं है मत बताना, कोई फर्क नहीं पड़ रहा इस बात से। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर दस हमारे पास है, अगर हम आपको सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपके नेक्स्ट थ्री मंथ के क्या गोल्स हैं, प्लीज डिस्क्राइब करिए। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है भैया, एग्जामिनर पूछ रहा है अगर हम आपको आज सेलेक्ट कर लेते हैं तो अगले तीन महीने में आपके नेक्स्ट गोल्स क्या हैं। ठीक है जी, बिल्कुल बताना कि हम तीन महीने के बाद अपने आप से क्या चाहते हैं और इस कंपनी में जॉब लेने के बाद हम अपने आप को तीन महीने के बाद कहाँ देखते हैं। फिलहाल ये वीडियो यहीं तक थी, I hope आपकी समझ में सारी चीज़ें आ गई होंगी। इन क्वेश्चन की लिस्ट डिस्क्रिप्शन में भी डाल दी है, स्क्रीनशॉट लेके गूगल पे सर्च करोगे मिल जाएंगे, वहां पर इनके आंसर भी लिखे हुए हैं, sample answer as it is copy paste मत करना, अपने माइंड में थोड़ा घुमा फिरा के कर लेना। बहरहाल क्वेश्चन यही सब आपसे पूछे जाएंगे एज ए relationship manager की पोस्ट के ऊपर। देखिए अब मैं आपको बता दूं, अगर आपका ड्रीम जॉब है एचडीएफसी बैंक, तो आप हमसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, हम भी आपकी जॉब लगवा करके देंगे। सब्जेक्ट लाइन आपको यही डालनी है अगर जॉब चाहिए। रिज्यूमे बनवाना तो डायरेक्टली बात कर लो, रिज्यूमे बनवाना भैया बात खत्म हो जाएगी। अगर जॉब चाहिए तो ये सब्जेक्ट लाइन है, आप हमें व्हाट्सअप पर मैसेज करेंगे ये सब्जेक्ट लाइन के साथ, फिर हम आपको बताएंगे जॉब का प्रोसेस है क्या।
एक चीज़ क्लियर कर दूं, हम जो जॉब लगवाएंगे वो फ्री ऑफ कॉस्ट लगेगी। हम किसी भी तरीके के जॉब के नाम पे पैसा आपसे नहीं मांगते हैं, नहीं मांगेंगे। वो एक अलग बात होएगी, जब आपकी जॉब लग जाएगी, आपका मन खुश होएगा, आप कुछ देना चाहते हो एज ए गिफ्ट, तो उसका कोई सेंस नहीं है, वो एक अलग बात है। लेकिन फिलहाल अगर हम आपकी जॉब लगवाते हैं उसका हम किसी भी तरीके का कोई भी चार्ज आपसे नहीं लेंगे और ना ही लेते हैं। अव्वल तो हम जॉब लगवाते नहीं है, लेकिन हम जॉब उनकी लगवाएंगे जो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत काबिल तारीफ बनते हैं या थोड़ा बहुत कुछ जानते हैं, जिनकी बातचीत अच्छी है। तो प्लीज़ एक बार इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और हाँ, सब्जेक्ट लाइन ये होनी चाहिए आपकी। इस वीडियो से आपने कितना सीखा, क्या सीखा, कमेंट्स में लिखिएगा। साथ ही साथ आप इस वीडियो को 10 में से कितने नंबर देना चाहते हो प्लीज़ कमेंट्स में लिखिएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you.